नमस्कार दोस्तों, पांचों राज्यों के विधानसभा चुनाव के बीच ही भारतीय जनता पार्टी को एक और चुनाव में तगड़ा झटका लगा है। इस चुनाव में भाजपा नेताओं के गढ़ में ही पार्टी की जबरदस्त हार हुई है। भाजपा नेताओं के गढ़ में Congress ने सेंधमारी करते हुए जबरदस्त जीत दर्ज की है। वहीं त्रिपुरा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को बड़ी हार का सामना करना पड़ा है। एनडीए के सहयोगी रहे पार्टी ने ही भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका दे दिया है और इस चुनाव नतीजों में भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया है। जहां दोस्तों आपको बता दें, त्रिपुरा आदिवासी परिषद चुनाव और हिमाचल प्रदेश में नगर निगम के चुनाव हुए थे। परिषद चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया, वहीं हिमाचल में Congress ने जोर का झटका दिया है। जहां दोस्तों इन दोनों चुनाव में किस पार्टी को कितनी कितनी सीटें मिली हैं, आपको डिटेल से जानकारी देंगे ताकि आपको बता दें ये दोनों चुनाव ईवीएम से हुए हैं या फिर बैलेट पेपर से हुए हैं, इस बात की जानकारी नहीं मिल पाई है। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या हमारे देश में होने वाले सभी चुनाव क्या ईवीएम की बजाय बैलेट पेपर से कराए जाने चाहिए? जैसा कि हाल ही में भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर सभी राजनीतिक पार्टियों ने बैलेट पेपर से चुनाव कराने का समर्थन किया था। आपकी क्या राय है? आप अपने राय कमेंट कर जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। और साथ ही इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जहां दोस्तों आपको बता दें, पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव लगभग समाप्ति की ओर पहुंच रहा है, लेकिन इसी बीच दो राज्यों में नगर निगम और आदिवासी परिषद के चुनाव हुए थे, जहां पर भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा है। एबीपी news की आप रिपोर्ट देख सकते हैं। एबीपी news ने इस रिपोर्ट को छापते हुए लिखा है कि हिमाचल प्रदेश नगर निगम चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को झटका, दो नगर निगमों में Congress को जीत मिली। वहीं टाइम्स ऑफ इंडिया के भी रिपोर्ट में आप देख सकते हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया ने इस रिपोर्ट को छापते हुए लिखा है कि हिमाचल प्रदेश नगर पालिका के चुनाव परिणाम में Congress को बहुमत मिला है। वहीं त्रिपुरा चुनाव में भी एबीपी news ने इस रिपोर्ट को छापते हुए लिखा है कि त्रिपुरा आदिवासी परिषद चुनाव में नई पार्टी त्रिपुरा ने बाजी मारी है, भारतीय जनता पार्टी को झटका लगा है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, हिमाचल प्रदेश नगर निगम में कुल चौसठ सीटों पर चुनाव हुए थे, जिसमें पालमपुर में पंद्रह सीट, धर्मशाला में सत्रह, सोलन की सत्रह और मंडी की पंद्रह सीटों पर चुनाव हुए थे, जिसके फाइनल नतीजे आ चुके हैं। इस फाइनल नतीजे में भारतीय जनता पार्टी को Congress ने जोर का झटका दिया है। सबसे पहले पालमपुर की पंद्रह सीटों की बात करें तो यहाँ की पंद्रह सीटों में Congress ने 11 सीटों पर अपना कब्जा जमा लिया है। वहीं भारतीय जनता पार्टी को यहां की 15 वार्डों में से महज दो सीटों पर ही जीत मिल पाई है और निर्दलियों ने दो सीट पर अपना कब्जा जमाया है। भारतीय जनता पार्टी नेताओं का गढ़ होने के बावजूद भी Congress ने यहां पर भाजपा को चुनावी पटकनी दे दी और 15 में से 11 पर कब्जा जमा लिया। वहीं सोलन की 17 सीटों की बात करें तो यहां की 17 वार्डों में Congress के खाते में 9 सीटें गई है। वहीं भारतीय जनता पार्टी 17 सीटों में से महज 7 सीटें ही जीतने में कामयाब हो पाई। वहीं निर्दलियों के खाते में एक सीट गई है। पालमपुर और सोलन में दोनों जगहों पर Congress को बहुमत मिला है। वहीं धर्मशाला की 17 सीटों की बात करें तो यहाँ की 17 सीटों में से Congress को 5 सीटों पर जीत मिली है, जबकि भारतीय जनता पार्टी को 8 सीटों पर जीत मिली है और निर्दलियों के खाते में 4 सीटें गई है। हालांकि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी आगे निकल गई, फिर भी Congress ने भाजपाइयों के गढ़ में ही सेंध लगाते हुए पांच सीटों पर कब्जा जमा लिया। वहीं मंडी की 15 सीटों की बात करें तो यहाँ के 15 वार्डों में से Congress को चार सीटों पर जीत मिली, जबकि भारतीय जनता पार्टी को 11 सीटों पर जीत मिली। हालांकि यहाँ पर Congress पीछे रह गई और भारतीय जनता पार्टी को मंडी में बहुमत मिला है और निर्दलियों के खाते में 15 में से एक भी सीट नहीं हाथ लगी है। लेकिन फिर भी जहां पर भारतीय जनता पार्टी की वर्तमान में सरकार है, वहां पर Congress ने भाजपा को चुनावी पटकनी देते हुए हिमाचल प्रदेश नगर निगम की कुल चौसठ सीटों में से 29 सीटों पर अपना कब्जा जमा लिया, जबकि भारतीय जनता पार्टी को चौसठ में से 28 सीटें ही मिल पाई और निर्दलियों के खाते में चौसठ में से सात सीटें गई। भारतीय जनता पार्टी का शासन होने के बावजूद भी Congress भारतीय जनता पार्टी से आगे निकल गई। Congress ने भारतीय जनता पार्टी की अपेक्षा एक सीट अधिक जीतने में कामयाब हो गई। वहीं त्रिपुरा आदिवासी परिषद चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा। यहां पर त्रिपुरा ने बाजी मार दी। जी आपको बता दें, त्रिपुरा Congress के पूर्व अध्यक्ष प्रद्योत किशोर देवबर्मन की अगुवाई वाले त्रिपुरा ने त्रिपुरा आदिवासी क्षेत्र स्वायत्त जिला परिषद टीटीएडीएस चुनाव में जीत हासिल की है। टीआईपीआरएस ने 28 में से 18 सीटों पर जीत दर्ज की है। वहीं भारतीय जनता पार्टी प्लस आईपीएफटी ने कुल 28 सीटों में से महज 9 सीटें ही जीतने में कामयाब हो पाई। हालांकि यहां पर Congress प्लस एलएफ को एक भी सीट नहीं मिल पाई। वहीं निर्दलियों के खाते में 28 में से एक सीट गई। आपको बता दें, तीन सदस्यीय आदिवासी परिषद की 28 सीटों पर मंगलवार को चुनाव हुआ था। बचे हुए दो सीटों पर राज्यपाल राज्य सरकार की सलाह पर दो सदस्यों को मनोनीत करेंगे। राज्य का दो तिहाई क्षेत्र टीटीएडीसी शासन के तहत आता है। इसे आदिवासियों का क्षेत्र कहा जाता है। आपको बता दें, त्रिपुरा की एक तिहाई आबादी आदिवासियों की है। अब इस जीत के बाद और बहुमत मिलने के बाद देव बर्मन ने अपने समर्थकों से अपनी नव स्थापित पार्टी को चुनाव में बहुमत मिलने का जश्न जोरदार तरीके से मनाया है। ये सब पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के बीच ही हुआ है। जहां एक तरफ पांचों राज्यों में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं, वहीं इन दोनों चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा। जहां एक तरफ त्रिपुरा आदिवासी परिषद चुनाव में त्रिपुरा ने भारतीय जनता पार्टी को झटका दिया, तो वहीं हिमाचल प्रदेश नगर निगम चुनाव में जहां पर भारतीय जनता पार्टी की वर्तमान में सत्ता है, वहां पर Congress ने भारतीय जनता पार्टी को झटका देते हुए दो निगमों में पूर्ण बहुमत हासिल कर ली। वहीं आपको बता दें, इन विधानसभा चुनाव के बीच भारतीय जनता पार्टी को पंजाब में एक और झटका लगा है। कई भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। जी आपको बता दें, पंजाब के लुधियाना में भारतीय जनता पार्टी को उस समय बड़ा झटका लगा है जब कैलाश नगर मंडल के प्रधान रोमी मल्होत्रा और उनकी टीम ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। जी आपको बता दें, रोमी मल्होत्रा और उनकी टीम ने कहा कि जिला लीडरशिप में उनकी टीम द्वारा कोई सुनवाई नहीं हो रही है। ऐसे में अंदाजा लगाया जा सकता है कि आम वर्कर्स की, यानी जो जमीनी स्तर पर काम करने वाले कर्मचारी हैं, उनकी क्या सुनवाई होती होगी। मल्होत्रा का कहना है कि उन्होंने 15 साल से भारतीय जनता पार्टी की सेवा की। उन्होंने बताया कि वो पहले वार्ड प्रधान, फिर युवा मोर्चा मंडल प्रधान, फिर दो बार भाजपा महासचिव और अब कैलाश नगर मंडल प्रधान के रूप में अपनी सेवाएं दी। फिर भी भारतीय जनता पार्टी ने खुद अपने पार्टी के नेताओं की बातों को नहीं सुना। उनका कहना है कि पार्टी द्वारा दी गई हर जिम्मेदारी को उन्होंने अच्छे से निभाया, लेकिन इसके बावजूद भी पार्टी में उन्हें जो सम्मान मिलना चाहिए था वो सम्मान नहीं मिला। शायद इसी को लेकर ही कैलाश नगर मंडल के प्रधान ने अपने साथियों सहित भारतीय जनता पार्टी से इस्तीफा दे दिया। हालांकि किसी और पार्टी में शामिल होने को लेकर उनका कहना है कि जब समय आएगा तब बताया जाएगा कि वो किस पार्टी में शामिल होंगे। हालांकि आपको बता दें, पंजाब में अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, लेकिन इस विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ा झटका माना जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी से अलग हुई अकाली दल भी अलग होकर चुनाव लड़ रही है। ऐसे में पार्टी नेताओं की नाराजगी उसे भारी पड़ सकती है। हालांकि यह पहला मौका नहीं है, इससे पहले भी Bengal सहित कई राज्यों में कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी से इस्तीफा दे चुके हैं और इस्तीफा देते हुए ऐसे ही मिलते जुलते आरोप लगा चुके हैं। लगभग कई लोगों का यह कहना था कि उनका पार्टी में उचित सम्मान नहीं होने के कारण वो पार्टी को छोड़ रहे हैं और इनमें से कईयों ने दूसरी पार्टी को भी ज्वाइन कर लिया। अब पंजाब के लुधियाना में कैलाश नगर मंडल के प्रधान ने अपने साथियों सहित पार्टी से इस्तीफा दे दिया। बात करें अगली बड़ी खबर की तो आपको बता दें, प्रधानमंत्री मोदी की चुनाव आयोग से बड़ी शिकायत की गई है। जहां आपको बता दें, पश्चिम Bengal में विधानसभा चुनाव को लेकर जोर आजमाइश जारी है। इसी बीच Congress के दिग्गज नेता अधीर रंजन चौधरी ने चुनाव आयोग से प्रधानमंत्री मोदी की शिकायत की है। अधीर रंजन चौधरी ने पश्चिम Bengal में राजनीतिक रैलियों के दौरान पीएम मोदी की ओर से वीवीआईपी विमान के इस्तेमाल पर सवाल उठाया है। चौधरी ने इस बात पर चुनाव आयोग से आवश्यक कार्रवाई करने का आग्रह किया है। अधीर रंजन चौधरी ने शिकायत करते हुए चुनाव आयोग को पत्र लिखा है। मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा को लिखे पत्र में Congress नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि किसी भी आधिकारिक दौरे पर पीएम की सुरक्षा को अहम माना जाता है, लेकिन जब प्रधानमंत्री एक राजनीतिक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए आ रहे हैं तो इससे किसी अन्य नेता का उत्पीड़न नहीं होना चाहिए। देरी के चलते उन्हें उत्पीड़न का शिकार होना पड़ा और एक पूर्व निर्धारित राजनीतिक कार्यक्रम को रद्द करना पड़ा। मुझे नहीं पता कि क्या अन्य गतिविधियों को रोकना पीएम के राजनीतिक कार्यक्रम का हिस्सा है। साथ ही अधीर रंजन चौधरी ने इसमें सवाल पूछा है कि क्या राजनीतिक रैलियों में वीवीआईपी एयरक्राफ्ट का इस्तेमाल हो सकता है। पत्र में उन्होंने लिखा कि जब मैं रेल मंत्रालय में था तो कभी अपनी कार को चुनावी उद्देश्यों के लिए इस्तेमाल नहीं किया। मैं यह समझने में असफल रहा हूं कि क्या राजनीतिक रैलियों में भाग लेने के लिए वीवीआईपी एयरक्राफ्ट जो विदेशी यात्रा के लिए है उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी को लेकर अधीर रंजन चौधरी ने चुनाव आयोग से शिकायत की है और साथ ही चुनाव आयोग से कड़ी कार्रवाई की मांग की है। अधीर रंजन चौधरी ने चुनाव आयोग से शिकायत तो की है, इस पर चुनाव आयोग क्या एक्शन लेता है, किस तरह की कार्रवाई करता है, ये देखने वाली बात होगी।